हेलो एवरीवन, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. आज के video में हम ugc NET JRF examination, नाम आप सभी ने सुना होगा ugc NET JRF examination. अब ये अगर आप एग्जामिनेशन देना चाहते हैं तो इसमें आपकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस अगर आप इसके लिए फुलफिल करते हैं, जो भी एज क्राइटेरिया है, तब आप इसको दे सकते हैं। एंड ये जो एग्जामिनेशन है ये आपका साल में दो बार कंडक्ट किया जाता है, एक आपका जून में होता है एंड सेकंड आपका दिसंबर मंथ में होता है, जो कि अभी आपका आने वाला है। अब इसके लिए आप एज क्राइटेरिया हम इस video में कवर करेंगे, क्वालिफिकेशन हम फिर कभी नेक्स्ट video में देखेंगे। इस video में मैं आपको एज लिमिट क्या रहती है सभी कैंडिडेट के लिए, आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, आप जनरल कैंडिडेट हैं, ओबीसी कैंडिडेट हैं, sc st कैंडिडेट हैं, पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट हैं या फिर आप फीमेल कैंडिडेट हैं किसी भी कैटेगरी के, सभी के लिए क्या एज क्राइटेरिया है NET JRF examination के लिए। ठीक है, तो आज के इस video में हम इसी टॉपिक को सिर्फ कवर करेंगे, जिससे आप फुलफिल अगर करते हैं ये एज लिमिट। नेक्स्ट video में हम कभी क्वालिफिकेशन भी देखेंगे, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं अगर क्वालिफिकेशन पर भी आप video चाहते हैं इसी तरह से फुल इंफॉर्मेशन के साथ। बेसिकली सिर्फ हम उसी पॉइंट को या उसी टॉपिक को हम कवर करेंगे उस video में। तो जो एज क्राइटेरिया है वो हम देखेंगे एंड साथ में हम ये भी देखेंगे कि आपकी जो एज है वो किस डेट से काउंट की जाती है, यानी इसकी कट ऑफ डेट क्या रहती है, ये भी मैं आपको इस video में बताऊंगी। It means age limitation से रिलेटेड आपके सारे पॉइंट्स इस video में क्लियर किए जाएंगे। तो अगर आप भी NET JRF examination देना चाहते हैं, एज लिमिट आप इसके जो क्राइटेरिया है उसमें आप फिट बैठते हैं या नहीं, फुलफिल कर रहे हैं या नहीं, आपको इस video से क्लियर हो जाएगा। तो video को कंटिन्यू रखिएगा और video अगर आपको अच्छी लगे video को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि ये जो ugc net examination है, ये नेट एंड जेआरएफ जो आप एग्जामिनेशन है ना, ugc NET and JRF, ये एग्जामिनेशन, इसमें जेआरएफ अलग रहता है, अलग से कहते हैं नेट जेआरएफ या ugc net examination. Then ये किसके लिए होता है, तो देखिए आप ये जो एग्जामिनेशन देते हैं ये दो पोस्ट या दो तरह से हम देख सकते हैं। एक तो होता है assistant professor के लिए और एक होता है जेआरएफ के लिए। ठीक है, अब जेआरएफ के लिए और assistant professor, तो यहां मैं क्लियर कर दूं कि अगर आप नेट एग्जामिनेशन assistant professor बनने के लिए दे रहे हैं, क्योंकि अगर आप नेट नेशनल लेवल का एग्जाम है आप इसको क्लियर करते हैं तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी कॉलेज में लेक्चरर या assistant professor बनने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। तो अगर आप assistant professor बनने का सोच रहे हैं, आपको जेआरएफ से, जेआरएफ क्या है, एग्जाम वही होता है, लेकिन जो टॉप रैंकिंग जिनकी आती है वो जेआरएफ के लिए सिलेक्ट किए जाते हैं। तो मैक्सिमम जो कैंडिडेट है वो assistant professor के लिए ही जाते हैं।
तो अगर आप भी assistant professor के बारे में अगर सोच रहे हैं, assistant professor आप बनना चाहते हो, उस, उसके लिए अगर आप नेट एग्जाम दे रहे हैं तो assistant professor के लिए जो एज लिमिट है वो है अनलिमिटेड, यानी यहाँ पर कोई भी अपर एज लिमिट नहीं है assistant professor बनने के लिए या नेट एग्जाम के लिए। अगर आप assistant professor बनना चाहें तो आप कोई भी आपकी एज हो, अपर एज लिमिट कितनी भी हो, आप यहाँ पर assistant professor बन सकते हैं, यानी नेट क्वालिफाई कर सकते हैं assistant professor बनने के लिए। ठीक है, तो पहला तो पॉइंट यही हो गया कि आप कब आपकी एज कोई भी हो, आप नेट एग्जाम दे सकते हैं assistant professor के लिए। अब सेकंड अगर हम बात करें जेआरएफ की, क्योंकि इसमें मैंने आपको बताया दो रहते हैं, एक assistant professor के लिए आप देते हैं, एक जेआरएफ। जेआरएफ टॉप रैंकिंग में से आते हैं। ठीक है, अब जेआरएफ के लिए एज लिमिट रहती है, assistant professor के लिए नहीं रहती है, लेकिन जेआरएफ के लिए एज क्राइटेरिया रखा गया है। अगर आप उस क्राइटेरिया में बैठते हैं फिट, तभी आप जेआरएफ में सिलेक्ट किए जाते हैं और टॉप रैंक अगर आपकी आती है। तो जेआरएफ के लिए जो एज लिमिट रखी गई है वो है थर्टी ईयर, तीस साल अपर एज लिमिट रहती है जेआरएफ के लिए। अब ये जो एज है ये इसमें आपको रिलैक्सेशन मिलता है, मैं आगे आपको आपकी कैटेगरी के हिसाब से बताऊंगी आप इसमें आपको कितना रिलैक्सेशन मिलेगा। डेट हम पहले यहाँ क्लियर कर लें कि जो ये एज आपकी काउंट की जाएगी, यानी एज की जो कट ऑफ डेट रहेगी वो जो एग्जामिनेशन मंथ है, जैसे कि साल में दो बार एग्जामिनेशन कंडक्ट किया जाता है, एक जून में और एक दिसंबर में। अगर आप जून का एग्जाम दे रहे हैं तो जून का आपका फर्स्ट जून को आपकी जो एज है वो इस जो क्राइटेरिया रखा गया है, आप जिस कैटेगरी से है वो आपका एक जून को कंप्लीट होना चाहिए एज क्राइटेरिया। ठीक है, अगर आप दिसंबर मंथ का दे रहे हैं एग्जाम तो फर्स्ट दिसंबर को आपका जो एज है वो कंप्लीट होना चाहिए, जो भी क्राइटेरिया आपके लिए रखा गया है कैटेगरी के हिसाब से। ओके, तो it means आपकी जो कट ऑफ डेट रहेगी एज क्राइटेरिया की, वो आपकी जिस मंथ में एग्जामिनेशन है उस मंथ के फर्स्ट डे जो रहता है, फर्स्ट डेट को आपका कट ऑफ डेट रखी जाती है। ओके, अब हम बात करेंगे रिजर्व कैटेगरीज में आते हैं आप या फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपको कितना एज रिलैक्सेशन यहाँ पर मिलता है। तो आप किसी भी कैटेगरी से हो, रिजर्व कैटेगरी से, जैसे कि अगर आप ओबीसी एनसीएल कैंडिडेट हैं, जो जनरल कैंडिडेट हैं, मेल कैंडिडेट अनरिजर्व्ड यानी OBC and general male male candidate, इनके लिए तो अपर एज लिमिट थर्टी ईयर है। ठीक है, अब इनके अलावा जो ओबीसी एनसीएल कैंडिडेट हैं, sc st कैंडिडेट हैं, pwd कैंडिडेट हैं, उनके लिए फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन मिल जाता है। इसके साथ ही जो फीमेल कैंडिडेट हैं, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करती हों, ऑल फीमेल कैंडिडेट के लिए भी फाइव इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है।
मीन्स 35 ईयर तक आपकी अपर एज लिमिट 35 ईयर तक अगर आप हैं देन आप ugc NET JRF examination दे सकते हैं। वैसे मैंने आपको बताया कि नेट एग्जामिनेशन आप कोई भी दे सकते हैं, लेकिन assistant professor के लिए। लेकिन अगर आप टारगेट जेआरएफ रखते हैं तब आपको यहाँ पर जो रिजर्व कैटेगरीज हैं अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इनके लिए 5 इयर्स का रिलैक्सेशन है, तो 35 अपर एज लिमिट रखी गई है। एंड जो एलएलएम डिग्री जिन्होंने ली हुई है उनके लिए भी 3 साल का रिलैक्सेशन रहता है, एलएलएम जिन्होंने किया हुआ है। सो, ये है age limit NET JRF examination के लिए। अभी सभी कैटेगरी के हिसाब से मैंने आपको इसमें एज लिमिट बता दी है। अब इसका जो एग्जामिनेशन है वो दिसंबर में होगा, उसके लिए नोटिफिकेशन रिलीज होगा, उसको लेकर के भी मैं video अपलोड करूंगी। जो भी उसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स या कुछ चेंजिंग जो भी कुछ होता है सारा सब कुछ आपको क्लियर करूंगी। अगर आप नेट एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कर रहे हैं, चैनल को subscribe करके रखेगा, जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा आपको मेरे चैनल पर फुल इंफॉर्मेशन के साथ video मिल जाएगा। एंड ये video अगर आपको अच्छा लगा हो तो video को लाइक कीजिएगा और इसी तरह के अगर आप अदर वीडियोस भी चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thank you.